Study IQ IS, अब तयारी हुई, अफॉर्डबल इसका थोड़ा critical analysis करते हुए, बोथ positive and negative side of this presidency को समझने की कोशिश करेंगे, जैसे कुछ articles में आये हैं कि ये जो ताज है, ये काटों से भरा हुआ है, तो ऐसा क्यों बोला जा रहा है और क्या जिम्मेदारिया रहेंगी भारत की प्रधानमंत्री मोदी जी के और साथ-साथ जो पूरे diplomats हैं regarding the G20 presidency का जो tenure रहेगा भारत का और उसके साथ-साथ हम ये देखेंगे कि क्या challenges हैं जो G20 को address करने चाहिए और किस हद तक वो कर पाएगा, वो depend करेगा बहुत सारे factors पे और उन्हीं सब मुद्दों पे आज हम लोग इस वीडियो में discussion करने वाले हैं, तो कि G20 presidency का जो भारत इस बार host करने वाला है, और अगर हम ये map देखें, तो G20 देशों की अगर हम बात करें, तो ये सारा जो countries हैं, ये G20 का part बनते हैं, अब G20 अपने आप में एक बड़ी unique type की grouping मानी जाती है, उसके कुछ important aspects हम दो समझेंगे, क्योंकि world की one of the largest population and economy in countries में रहत United States, Mexico, Brazil, Argentina जैसे region भी हो, तो इस पहलू को अगर हम देखें, तो G20 अपने आप में एक बहुत ही महत्वपून grouping बन जाती है, apart from all the other international and multilateral groupings जिनके बारे में हम जानते हैं, तो जो group of G20 है, ये एक premium forum माना जाता है for international community and economic cooperation, keyword ध्यान रखेगा, economic cooperation की बात की गई है, जैसे और भी बहुत सारे type के multilateral grouping होती है, जैसे quad को आप कह सकते हैं, ये वो एक security alliance है, या जैसे आप देखेंगे शांगाई, cooperation organization, SCO, वो अपने आप में security और बहुत सारे aspects को cover करता है, बट G20 majorly जो focus करता है, वो economic cooperation पे focus करता है between all of these countries, और प्रधानमिंत्री मोधी जी ने भी ट्वीट किय इंडिया था, ये photos हैं, इंडिया बाली summit की जो अभी last summit हुआ था, जिसके बाद जो official presidency है, वो भारत को handover करी गई by the Indonesian president, तो India will assume the G20 presidency for the coming hour, our agenda will be inclusive, ambitious, decisive and action oriented, बहुत keyword important है ये, कि हम लोग inclusive, ambitious, progressive future की बात करने वाले हैं, और इंडिया की presidency का ये highlight रहेगा, जब अब इंडिया में host करेंगे G20 की summit को, और अगर हम बात करें members of G20 की, तो ये सारी countries उसका part है, जिनका map हमने देखा, और हर साल क्या होता है, जो presidency होती है, वो invite करती है, अपने साथ guest countries को participate, तो Spain अभी के time पे आप देखेंगे, एक permanent guest के तोर पे invited है, तो ये कुछ tidbits होते हैं, जो prelims में आपके exam में पूछे जा सकते हैं, और exam के लिए भी important होते हैं, उसके साथ साथ अगर हम देखेंगे, तो ये forum जो है, वो 1999 से regularly meet करता रहा है, और उसके लावा, देखेंगे, leaders have been meeting for an annual G20 leader summit since 2008, तो ये कुछ factual information है, जो आपको पता होने चाहिए, इसके लावा और भी कुछ important factual information है, जिसके बारे में हम आगे चर्चा करने वाले हैं, बट उसके पहले, आप में से बहुत सारे लोग जो इस platform पे मेरे साथ पहली बार या शायद दूसरी बार जोड़ रहे होंगे, तो अपने बारे में थोड़ी जानकारी दे देना चाहता हूँ, पूरी जो humility के साथ की मेरा नाम दिपांशु सिंग है, मैं यहाँ पे senior director हूँ, faculty हूँ, study IQ में, more than 10 years of teaching experience है, and some of my students are top rankers, जो इस समय serving IS and IPS officers है, उसके अलावा, मैं government of Uttar Pradesh के लिए public policy advisor हूँ, I work in the district of Noida, and उसके अलावा, I am an alumnus of IIM, Cozikore and London School of Economics, और आप मेरे साथ अगर जुनना चाहते हैं, मेरे courses के लिए, या मेरे book अगर आप चाहें, जिसको मैं international relations के point of view से लिखा है, UPSC exam के लिए, वो आप खरीद सकते हैं, Amazon and Flipcard से, and दिपांशु 27 Singh, दिपांशु सिंग.com, and these are the telegram channels, जहाँ पे आपको इन lectures की, और मेरे बाकी lectures की PDF, और साथ-साथ जो test series है, वो भी आपको मिल इसके लावा, 30 November से, सुबह 8 बजे से, batch 9 का live foundation course जो है, उसका batch 9 चालोगने वाला है, और मैं इसी तरीके से, इसी interesting तरीके से, अगर आप मेरी पूरी series follow कर रहे हैं, उस series का नाम है geography and geopolitics, तो दोनों ही अगर आप देखेंगे, interesting तरीके से हमने link करा है, क्योंकि कोई भी geopolitics without geography possibly नहीं है, और geography without geopolitics का कोई मतलब नहीं है, तो उसको follow करने के लिए आप उस playlist को subscribe कर सकते हो, जिसी interesting तरीके से हम लोग YouTube पर बढ़ रहे हैं, उसको और जादा, advanced level पर हम लोग पढ़ेंगे, इन live foundation courses में, जहां पर one to one mentorship होगी, साथ साथ daily answer writing, बहुत ही critical है, कितना भी पढ़ लो ultimate selection answer लिखके होने वाला है, वो हम करेंगे, और इसको इसका फाइदा पाने के लिए आप code use कर सकते हैं, deep life, जिसके बाद आपको discount मिल जाएगा, और 1899 में ये लोग ध्यान नहीं देते, कि ये actually 2 साल का subscription है, ये एक साल का नहीं है, 24 months, मतब इस price पे, इस level of commitment, इस level का quality teaching कहीं प करते हैं, G20 की, तो G20 जो है, अगर हम उसके कुछ महतवपून बिंदूओं को, अगर हम देखें, कि 80% of global GDP, वो G20 countries से आती है, 75% of international trade, G20 countries का है, 60% of the global population, G20 देशों में रहती है, तो इसलिए जो countries आपको दिख रहे हैं, ये trillions of dollars में किसकी कितनी economy है, 2021 का data है, of course US, ठीक है, China, Japan, India, UK, ये सारी countries उपर रहेंगे, but एक बहुत important चीज गौर करें लाइक है, जो मैंने यहाँ पे red में mark करी हुई है, कि G20, जैसे हमने पहले भी बताया, अपने आप में एक अलग किस्म की international grouping कह सकते हो, और ये जो है, इसका कोई parallel नहीं है, ठीक है, इसका major developed country भी आते हैं, और साथ-साथ developing देश भी आते हैं, जनली आप देखेंगे G7 हो गया, developed countries हो गया, या G77 हो गया, developing countries हो गया, G80 हो गया, ये G20 एक लौती ऐसी grouping है, जहाँ पे developed और developing countries, दोनों का समनवे, synergy, ठीक है, synthesis देखने को आपको यहाँ पे मिलता है, इसलिए ये बहुत अलग है, और यहाँ पे इसी लिए हर country का अपना एक viewpoint है, जिसको appreciate किया जाता है, जिसको respect किया जाता है, ऐसा नहीं कि आप developing देश न तो आपकी बात नहीं सुनी जाएगी, और ये सबसे critical बात है, इस G20 gripping की, जिसमें आप देखेंगे, इन सारी countries के साथ ये countries भी आती है, औ और 85% of global GDP, 75% of international trade से जाधा, 60% global population इन देशों में रहती है, अगर हम विश्व की बात करें, तो इसलिए G20 अपने आप में एक अती महत्वपून grouping मानी जा सकती है, और डॉक्टर जैशंकर साहब के बारे में तो क्या ही बोले, अपने आप में rockstar है, डॉक्टर जैशंकर और Ministry of External Affairs के spokesperson, अगर हम उनकी बात सुने, जो official statement आया था, कि भारत की G20 presidency किस important चीज़ पर focus करेगी, तो उन्होंने quote unquote बोला कि जो priority रहेगी upcoming summit की, वो बहुत ही अगर आप देखेंगे, अभी firm up की जा रही है, and the set discussion among all the members countries will include issues related to women, women empowerment, ठेक है, digital public infrastructure, health, agriculture, education, culture, tourism, climate financing, very crucial, circular economy, कैसे सारे देश आपस में interconnected, economy interconnected है, ठेक है, global food security, energy security, green hydrogen, disaster risk reduction and resilience, fight against economic crime and multilateral reforms, जिसमें सबसे महत्वपूर्पून है, UN Security Council का reform, तो ये मतलब एक broad theme है, of course discussion सब चीज़ों पर होगा, but ultimately result या जो final discussion है, उसके बाद जो पहलू निकल के आएंगे, वो बहुत ही, कह सकते हैं, कुछ certain specific areas पर होगे, बट इन सारे मुद्दों पर चर्चा होगी हो, और ये, इंडिया ने अपना stance clear कर दिया है, कि हम लोग इन मुद्दों पर focus करेंगे, अपनी G20 की presidency पर, तो G20 के बारे में थोड़ी और information ले लेते हैं, अगर आप लोगों को थोड़ा इसके बारे में idea ना हो, कि G20 जो अगर हम blocks की बात करें, तो G20 का अपना खुद का कोई permanent secretariat तो देखी है नहीं, ठीक है, और presidency में तीन country का रोल होता है, ठीक है, ट्रॉइका जिसको बोलते हैं, ये ट्रॉइका क्या है, तीन country है, ठीक है, एक होगा previous president, एक होगा current president, और एक होगा incoming president, तो इसमें ये ट्रॉइका ये बड़ा important हो सकता है, वैसे prelims के लिए अगर आप देखोगे, तो it can become very very crucial for your exam, कि UPSC prelims में इसको पूछा जा सकता है, कि भई इस बार G20 होने वाला अगले साल, तो ट्रॉइका किसका किसका है, तो previous president कौन सा, कौन सी country थी, इंडोनेशिया था, current president अब कौन हो गया, इंडिया, और ठेक है, उसके अलावा, incoming presidency and current, उसके बाद अगला होगा, इटली, तो पहली बार, interestingly ये होगा, कि first time the Troika would consist of three developing countries, बहुत ही महत्मूर्ण अगयान, बहुत जादा important है, जनली क्या होता था, कि developed countries होते थे, वो Troika के पार्ट होते थे, ऐसा पहल हो रहा है कि Troika, ये जो तीन countries हैं, उसमें तीनों की तीनों countries, Indonesia, Italy and India, ये तीनों की तीनों developing countries की category में आती हैं, और इस वज़े से जो developing देश हैं, उनका ये collective representation करेंगी, ताकि जादा मजबूती से, गहराई से, developing देशों की बात, इंडिया, इंडोनेशन जैसे रखी, इंडिय और Italy भी रख पाएं, ये बहुत ही important है, और उसके साथ-साथ आप देखेंगे, जैसे अभी हमने थोड़ी देर पहले बात करी, कि G20 presidency में क्या होता है, कि generally एक convention है, tradition है, कि कुछ guest countries को भी part बनाया जाता है, international organizations को as guest बुलाया जाता है, तो उसी तरीके से आप देखेंगे, इस बड़ा point छिपा हुआ है, या concern देखने को मिलता है, वो क्या है, आपने notice किया आगया होगा, कि South Asia में सिर्फ बांगलादेश को invite किया है, neither Nepal और any other country, जो बहुत सारे policy experts का मानना है, कि अगर India अपने neighborhood first policy को follow करता है, तो उसको ध्यान में रखते हुए, शायद वो और countries को बु करते हैं, तो बहुत ही बहतर स्तिती में और काफी अच्छा perform कर रही थी, even though वो IMF के पास खुद भी गहे थे, लेकिन फिर भी comparatively बाकी countries के comparison, उनकी economy काफी बड़ी है और काफी अच्छा perform कर रही है, तो only South Asian country to be invited is Bangladesh, which is a cause of concern for neighbors and policy experts का भी similar ही कुछ विचार है इस चीज़ को ल relations में, तो दो parallel track, मतलब दो अलग-अलग level पे चर्चाए होती हैं, एक होता है the finance track, ठीक है, which is led by the finance minister and जो आपके central bank governors होते हैं, जैसे हमारे RBI governor होंगे, और उसके लावा एक होता है share part track, ठीक है, these are the personal emissaries, मतलब उनके personal diplomat बोलो, leaders होते हैं, जिनको प्रधान मंत्री या उनके देश के जो राश्टर अध्यक्ष हैं, वो खुद अपॉइंट करते हैं, head of the state की वो उनके basically confident, the confident कह सकते हो, या उनके द्वारा appointed, चुने गए व्यक्ति जिन पर उनका पूरा विश्वास है, confidence है कि यो लोग अच्छे से discussion कर सकते हैं, ये अपॉइंट के जाते हैं, तो इस आप काम जी, former IS officer है, और साथ साथ former foreign secretary हर्श्वी श्रिंगला सहाब को भी appoint किया गया है, as India's chief G20 coordinator at the secretary level, ठीक है, इनको भी appoint किया गया है, तो अब share pass का actually काम क्या होता है, तो share pass जो होते, they oversee the negotiation, पूरे साल भर, actually मैं, जब ऐसे summits या event होते हैं, हमें लगता है कि प्रधान मंतर जी गए, और discussion हो गया, बात खत्म होगी, ऐसा होता है, सालों साल पीछे different different levels पे different tracks पे diplomacy होती है, diplomats, share pass, finance ministers, commerce ministers, अलग-अलग level पे, embassy level पे बहुत सारे रोज ही कुछ ना कुछ discussion हो रहा होता है, finally leaders का क्या होता है कि कुछ एक दो अगर sticking points है, कुछ रहे गया, या कुछ लग रह चीज है, जो फस रही है, शायद इसको हम, you know, personal leaders की कभी bonhomie होती है, उनके personal rapport equation होता है, जिससे उन चीज़ों को solve किया जा सकता है, तो उस perspective से अगर हम बात करें, तो तब leaders का role बड़ा important हो जाता है, basically final stamping authority होती होती है, but actual में जो main काम होता है, वो इन लोगों का होता है, उसलि donate करना, ठीक है, उसके साथ-साथ अगर आप देखेंगे, 10 engagement groups भी है, अलग-अलग जो civil society, think tank, women, youth, labor, business, अलग-अलग sector से लोगों को लेके आते हैं, researchers को लेके आते हैं, जो in countries को represent करते हैं, और they try and find solution to the problems associated, उसके अलाबा अगर आप देखेंगे, एक बहुत बड़ा मुदा ज ठीक है, चाहे WTO हो, इन सब में जो reforms हैं, वो बहुत ज़रूरी है, उसके साथ-साथ UN reforms and UN Security Council reforms भी, एक priority agenda पे रहेगा under this G20 leadership, अब आते हैं हम लोग critical analysis पे, G20 की presidency की, की India की जो G20 presidency होने वाली है, ठीक है, इसको एक routine change of guard नहीं नहीं माना जा सकता, routine change of guard का मतलब की अच्छा चलो, जैसे और भी देशों की presidency सी, वैसे इंडिया की भी आगी, क्या फरक पड़ता है, कोई बहुत जादा फरक नहीं पड़ता है, ऐसा नहीं है बहुत, और ये मैंने कुछ authentic online sources से आप लोगों के लिए pick up किया है, ताकि आप लोग के लिए ask useful है, answer writing के लिए, कि पहला तो क्या है कि timing of the presidency is very important, because world जो है, एक extreme geopolitical और geoeconomic stress से पास कर रहा है, और आप लोग जानते ही है, Russia-Ukraine war की वज़े से global challenges निकल के आगे, economy crumble कर गे, recession के खत्रे, जो खत्रा है वो घूम रहा है, especially post pandemic transition जो easy होना था, वो Russia-Ukraine war की वज़ destabilize हो गया है, तो timing of presidency is very important, secondly, threats to multilateralism, तो अब जैसे आप देखेंगे, global challenges बढ़ते चले जा रहे हैं, अलग-अलग type के विश्व चुनातिया निकल के आगे हैं, तो multilateralism का कहीं ना कहीं role कम होता हुआ दिखाई दे रहा है, उस समय जब India G20 की presidentship को समालेगा, तो उसका क्या role ह और कैसे समालेगा, ये बहुत भी मैदपूर्ण हो जाएगा, साथ-साथ इंडिया का growing cloud and credibility, अब इंडिया का जो दब-दबा है, वो पूरा विश्व जान चुका है, और इंडिया का दब-दबा बढ़ता ही चला जा रहा है, तो इंडिया's growing cloud, ठीके, अगर आप देखे, perception ऐसा है कि इंडिया की जो leadership quality है, वो बहुत जादा transform हो चुकी है, डॉक्टर जैशंकर जैसे आप देखे हैं, अजीट ड्वाल साब है, प्रधान मंतरी मोदी जी हैं, वो किसी के ना दबाव में आते नहीं है, आपने खुदी जब आप देखा हो, डॉक्टर जैशंकर साब क कि भई, if we are not choosing a side, it does not mean that I am just sitting idle on the fence, I am just sitting on my own ground, भई, हमें freedom होनी चाहिए, हमें क्या चूज करना है, कैसे चूज करना है, कब रियाक करना है, तो मारे क्याने पर धोड़ी करेंगे, तो European देशों को उन्होंने काफी occasions पे उनके ही तरीके से जवाब दिया है, तो वो एक बहु करें, उसकी inclusive global reach की बात करें, attention to implementation की बात करें, grassroots की बात करें, क्योंकि civil society organizations का involvement होता है इसमें, और इंडिया जो है, वो भले ही 2023 के बाद अपनी presidentship छोड़ देगा, लेकिन because being a past president, वो तब भी agenda उसको drive कर सकता है, and it will be working with the next president of the G20 and an important developing country, Brazil, which is now under President Lula da Silva, known to be very close to India, तो इसके बाद handover हो जाएगा Brazil के पास, Indonesia, India and Brazil, ठीक है, तो इस तरीके से, तो आप देखेंगे developing countries जो है, उनका अगर हम बात करें, तो past president, current president and future president, दोनों, तीनों का involvement होता है, तब ही हम उसको Troika बोलते हैं, तो अब positive से बाहर निकल के जरा हम लोग थोड़े challenges की बात करते हैं, challenges कहां से निकल के आते हैं, challenges बहुत सारे हैं, और ये चीज़ हमारे policy makers and diplomats को भी समझना पड़ेगा कि, इन challenges को address करना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं एक pain point बने रहेंगे, तो अगर हम देखें, ठीक है, सबसे पहला जो है, use of nuclear weapons, जो है increasingly बढ़ता चला जा रहा है, और India क्योंकि खुद भ बोल सकते हैं कि आप weapons of mass destruction मत use करो, दूसरा point कि क्या हम substantive ideals for global institutions जो coming decade की हम बात कर रहे हैं, हम substantive ideals जो हैं, मतलब जो institutions को govern करते हैं, जिस मतलब हम बात करते हैं कि हर institution का अपने important role होता है, उनकी responsibility होती है, हम खुद खोश नहीं है UNK functioning से और बाकी organizations के तो क्या हम उस चीज़ को उतन अच्छे तरीके से रख पाएंगे this platform पे, तीसरा, can we push the world to rethink our current economic system which will only accentuate extremes of wealth as well as poverty, ठीक है, इंडिया में, ठीक है, सरकार बहुत कुछ करती है लोगों के लिए, लेकिन फिर भी हम लोग देखते हैं कि Oxfam और इतने सारे inequality report आते हैं, भारत में जो rich है और poor है उसका gap बढ़ता चला जा रहा है, ठीक है, income inequality is one of the highest, in fact ऐसा मना जाता है, कुछ reports कहती है कि income inequality जो है, वो 1947-48 के period को बिलॉंग कर रही, इस समय की इतनी जादा difference है income की, तो क्या considering कि हमारी society में जहाँ पर ancient tradition है, गांधियन thinking, गांधियन philosophy है, क्या हम इसको balance कर सकते हैं, sustainable development को, या human needs को rather than military security, क्या सारे ऐसे देश हैं, आज के टाइम पे आप देखते हो, जहाँ पे democracy को खतम किया जा रहा है, sanity, साथ-साथ, कैसे हम ensure कर सकते हैं, that the climate change does reverse progress and towards attaining sustainable development goals from the poorest and most vulnerable countries, जो सबसे जादा affected है, गरीब देश, climate change, especially island nations, क्या हम उनके लिए collective voice present कर पाएंगे, इस में, role of multilateral institutions, जब हमने बात क करी कि UN हो, UN Security Council हो, World Bank हो, IMF हो, क्या वो विश्व की जितनी problems है, उनके लिए, वो कोई solution आज तक ढूण पाया है, और क्या आगे ढूण पाएगा, इसलिए हम लोग reform की बात करते हैं, और सबसे महत्वपून बात, कि European देश जो एक बहुत बड़ा chunk है, बहुत बड़ा हिस्स है, G20 का, उनका stance चाइना और इंडिया को लेके काफी clear नहीं है, तो इसके बारे में हम लोग थोड़ा detail में बात करेंगे, कि चाइना को लेके क्या concern है, और especially UN के हम बात करेंगे, और China, Russia, UN का जो एक concern है, उसके बारे में भी थोड़ा discussion करेंगे, G20 में क्योंकि बहुत important है, जैसे अगर हम देखें कि जो European Union की अगर हम बात करें, जब गलवान पे Chinese ने हमला किया था, तो इंडिया का support करने के बजाए, they took a neutral stand, और उनने नहीं चाइना को condemned किया, इस aggression के लिए उसके साथ-साथ, वो खुद इस बात को जानते हैं कि China उनका सबसे बड़ा threat है, US को भी प उनके close ties बने हुए है, दूसरा अगर आप देखें, यूरोप, जो रशिया को एक terrorist state बोलता है, लेकिन वहीं पे, दोगलापन आप देखो इनका, कि जो state sponsored terrorism का देश है, जो पूरा विश्व जानता है, उसके बारे में कोई concrete statement उनका आज तक नहीं आया है, in fact, China उनको महीने महीने cover fire देता रहता है, और यूरोप भी उनके साथ dance करता रहता है, तो ये थोड़ा दोगलापन दिखाता है, European countries का, क्योंकि वहीं countries ultimately G20 के भी part है, और because UN has failed to do its duty, an enforced peace, a security issue has become an economic challenge, जो एक military issue था, Russia-Ukraine war, वो अब economic challenge बन गया है, world में gas prices rocket कर गये हैं, क्योंकि Russia पे sanctions लगा दि इसमें Europe की उतनी ही बड़ी गलती है, जितनी बड़ी गलती है, जब हम बोलते हैं, Russia और Ukraine दोनों की है, और इसमें कहीं न कहीं आग में घी डालने का काम, Zelensky साब और European देशों का रहा है, ये चाया अब माने चाया ना माने बाद ये बट ये सत्य है, जो independent things, thanks and policy experts भी बोलते हैं, तो जब हम इसकी बात करते हैं, तो क्या वो लोग, वो country, G20 का पार्ट बनेंगी जब हैं, जब मीटिंग होगी, क्या वो इस पे कोई concrete steps ले बाएंगी, क्योंकि ये भी एक important बुद्धा है, discussion का during the G20 Presidency of India, और साथ-साथ giving that the rising prices and higher interest rates are the core economic concerns of all countries, it is heartening to see that the G20 Bali Summit in Indonesia, वहाँ अब इंडोनेशन प्रेजिन ने बहुत सही तरीके से उसको steer किया, कि भाई, we need to focus on economics, we need to focus on economy and we need to focus on climate change, दोनों को focus करके चलना पड़ेगा, war जो है, उसका समय नहीं है, जैसे प्राजान मंत्री मोदी जी ने भी बोला, similarly हमें ये भी देखना पड़ेगा, कि economics, back to economics पे हमें जाना पड़ेगा, we have to focus on economy और उसके लिए इन तीन, जैसे हमने बात करी ना, ट्रॉयका की, अब जैसे ट्रॉयका है, ब्रजिल, इंडिया, इंडोनेशिया, वैसे ये तीन ट्रॉयका, ध्यान से देखिएगा, यही लोग responsible होंगे, प्रधान मंत्री मोदी, NSAG डुवाल, और हमारे रॉक स्टार डॉक्टर S. जैशंकर साहब, इन टीनों का बहुत important role रहने वाला है कि भारत की G20 presidency कैसी होगी, कैसे उसका result निकलेगा और कैसे उस पर discussion होगे, तो दोस्तों ये था critical analysis of the G20 presidency of India, इसमें जैसे भी updates आते रहेंगे, हम उसको cover करते रहेंगे, अपनी series of geography and geopolitics और आप मेरे courses को join करने के लिए code यूज़ कर सकते हैं, deep life, life foundation course में ऐसे ही मज़यदार तरीके से हम लोग geopolitics और geography बढ़ेगे, so till next time दोस्तों, thank you so much and जैहिंद.